स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Geography with Rahman sir के यूट्यूब चैनल पर। आज हम बात करेंगे BA BEd, BSc BEd, BA BSc third year के Geography के पेपर की। University of kota से संबंधित ये पेपर है। 2022 का जो एग्ज़ाम चल रहा है अभी, उसमें आपका एग्ज़ाम जो है नज़दीक आ गए हैं। आपका टाइम टेबल भी जारी कर दिया गया है, उससे संबंधित भी आप इन प्रश्नों को पढ़ के जाएंगे तो ज़रूर आप जो है बेहतर नंबर ला सकते हैं। समय आपका वही डेढ़ घंटे का रहेगा। 75 नंबर का पेपर होगा जिसमें से 38 नंबर का करना होगा। नोट यहाँ पर जो लिखा हुआ है इसको ध्यान रखिएगा, केवल 50% आपको हल करना है। तो बात कर लेते हैं हम पहले प्रश्न की। दक्षिण और दक्षिण पूर्वी एशिया के संबंध में जो है भारत की स्थिति को स्पष्ट कीजिए। दक्षिण और दक्षिण पूर्वी के एशिया के संबंध में भारत की स्थिति, ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, इम्पोर्टेंट प्रश्न है। ये प्रश्न आपके आता ही आता है। तो इस प्रश्न के लिए आप जो है ऊपर आई बेल बटन में जाकर क्लिक कर सकते हैं, वहाँ से आप देख सकते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट प्रश्न है, भारत को भौतिक भागों में विभाजित करते हुए किसी एक भौतिक प्रदेश का विस्तार पूर्वक वर्णन कीजिए। ये प्रश्न भी हमेशा आता है और इस बार भी आएगा। भारत के भौतिक प्रदेश, चार भौतिक प्रदेश है भारत के। ऊपर पर्वत है, बीच में जो है मैदान है, नीचे पठार है और साइड में तटीय मैदान है। उन सभी को एक बार बताते हुए किसी न किसी एक का जिसको आप अच्छे से कर सकते हो उसका विस्तारपूर्वक वर्णन करना है। भारत के अपवाह तंत्र को समझाते हुए प्रायद्वीपीय भारत की नदियों का वर्णन कीजिए। अब इसका मतलब यह नहीं कि आप सिर्फ प्रायद्वीपीय नदी पढ़ेंगे, इसके अलावा भारत की अन्य प्रमुख नदियां सिंधु, गंगा, ब्रह्मपुत्र के बारे में भी आपको पढ़ना है, लेकिन प्रमुखता आपको प्रायद्वीपीय भारत की नदियों को देना है। ठीक है, अपवाह तंत्र कौन सा जो है बंगाल की खाड़ी में गिरती है, कौन सी जो है अरब सागर में गिरती है। इसके बाद जो नेक्स्ट प्रश्न है वो भारत में ग्रीष्मकालीन मानसून की उत्पत्ति की प्रक्रिया आपको जानना भी है, समझना भी है और आपको ये व्यवहार में भी पता होना चाहिए कि भारत में जो मानसून आता है वो कैसे आता है। इससे संबंधित भी मैंने प्रश्न जो है अभी कुछ ही दिनों पहले बहुत अच्छे तरीके से इसको लाइव क्लास में बताया था। आप जाकर के Indian Geography की लाइव क्लासेस देख सकते हैं, उन सभी में ये प्रश्न आपको मिल जाएंगे बहुत अच्छे से। हाँ, तो आप ऊपर जाकर के जो आई बेल बटन दिखाई दे रहा है उसमें प्लेलिस्ट है पूरी, वहाँ पे आप देख सकते हैं। इसके बाद जो है नेक्स्ट प्रश्न है, भारत की प्रमुख फसलों के उत्पादन और वितरण पर लेख लिखिए। आपके गेहूं, चावल और चाय, कपास ये प्रमुख फसलें हैं। इन फसलों के बारे में एक बार पढ़ जाना है आपको। गेहूं और चावल को बहुत महत्व देना है, यहाँ से प्रश्न आपका बनेगा। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत में सूती वस्त्र और लौह इस्पात उद्योगों की अवस्थिति एवं वितरण को प्रभावित करने वाले कारकों की व्याख्या कीजिए। सूती वस्त्र और लौह इस्पात उद्योग, इनका जो स्थिति है, उनकी अवस्थिति को कौन-कौन से कारक प्रभावित करते हैं, उन सभी के बारे में आपको बतलाना है। नेक्स्ट प्रश्न जो है, भारत के प्रमुख औद्योगिक प्रदेशों का वर्णन कीजिए। आपसे भारत के औद्योगिक प्रदेश पूछे जा सकते हैं, आपसे भारत के आर्थिक प्रदेश पूछे जा सकते हैं, आपके नियोजन प्रदेश पूछे जा सकते हैं। तो आप औद्योगिक प्रदेशों को एक बार पढ़ के जाएं। पी सेन गुप्ता के अनुसार वर्णन है आपके भारत के नियोजन प्रदेशों का, उनको भी आप एक बार से पढ़ के जाएं। आपको सिर्फ छः सात प्रश्न करने हैं इनमें से, उसमें आपका काम बन जाएगा। भारत की प्रमुख बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाओं को संक्षिप्त में समझाइए। भारत की प्रमुख नदी घाटी परियोजनाओं को, कौन कौन सी नदी घाटी परियोजना है? दामोदर नदी घाटी परियोजना है, रिहंद नदी घाटी परियोजना है, इसके अलावा जो है मयूराक्षी परियोजना है, बहुत सारी दामोदर के अलावा जो है गोदावरी नदी घाटी परियोजना, इन सभी के बारे में आपको थोड़ा थोड़ा वर्णन करना है। मुख्यतः आप चार पांच नदी घाटी परियोजना को पढ़ जाइए। नदी घाटी परियोजनाओं से संबंधित वीडियो भी आप Bharat ka bhugol प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। आपको ऊपर आई बेल बटन में प्लेलिस्ट मिल जाएगी। इसके बाद जो प्रश्न बहुत नवीन प्रश्न है, नया प्रश्न है, मैं अभी अभी इसको बनाया है, मैंने सोचा कि भाई ये प्रश्न आ सकता है इसलिए मैं आपको देने की कोशिश कर रहा हूँ। कोयला संकट अभी भारत में गरमाया हुआ है, इससे संबंधित प्रश्न जरूर आएगा, आ सकता है। कोयला संकट क्या है समझाना है आपको, क्यों हो रहा है कोयले की कमी और क्या इसके जो है प्रभाव हो रहे हैं भारत में, बिजली कटौती जो हो रही है वर्तमान में कोयला संकट की वजह से हो रही है। भारत के प्रमुख शक्ति संसाधनों का वर्णन कीजिए। कोयला संकट को समझाते हुए भारत के प्रमुख शक्ति संसाधन, शक्ति संसाधन कोयला और पेट्रोलियम है, कहाँ कहाँ इसका उत्पादन होता है, कितना कितना मात्रा में होता है, इनका वितरण वगैरह आपको आ, समझा देना है। हरित क्रांति से आप क्या समझते हैं, ये प्रश्न हमेशा आता है, आएगा, और हरित क्रांति संबंधित आपको पढ़ के जाना है। भारत में जनसंख्या वृद्धि की समस्याएं, प्रभाव और उनके समाधान पर लेख लिखना है। जनसंख्या वृद्धि क्या है, इस प्रश्न को कैसे भी दे सकता है वो, है ना। जनसंख्या विस्फोट भारत में एक अभि अभिशाप है, इस तरीके से कुछ भी आ सकता है। इसके बाद अंतर्राष्ट्रीय व्यापार, ये प्रश्न भी आपके जरूर आएगा, इंपॉर्टेंट जान लीजिए इसको। फिर उसके बाद नगरीकरण है, नगरीकरण वाला प्रश्न भी जो है आपके आएगा। फिर नेक्स्ट मृदा संसाधन है, भारत की मृदा और वनस्पति को भी आप एक बार देख करके चले जाएंगे तो आपका काम पूरा हो जाएगा। उम्मीद है ये प्रश्न पत्र आपके बहुत काम आएगा। इसमें से अगर छः प्रश्न भी मिलते हैं तो आपका पूरा काम हो जाएगा।